मद्यप्रदेश में लोगसबद चुनाव के दौरान पूर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान बार-बार कमलनाथ सरकार पर किसानों की कर्ज माफी के नाम धोका देने का आरोप लगा रहे हैं इसी आरोप से जलाए कॉंग्रिस नेता मंगलवार को कर्ज माफी के बंडलों के साथ शिवराज सिंग चोहान के बंगले पहुँचे विधान सबद चुनाव के दौराण कॉंग्रिस ने अपने वचन पत्र में सरकार बनने के दस दिनों में किसानों के कर्ज माफी का वादा किया था इसी के चलते मुख्य मंत्री कमलनात ने सरकार बनने के कुछी दिन में जै किसान रिंग योजना की खोशना करते हुए किसानों के दो लाक रुपे तक कर्ज माफ किये हैं लेकिन भाजपा विधान सबा चुनाव में मिली करारी हार को सहन नहीं कर पाई जिसके चलते सीएम कमलनात पर किसानों के साथ छलावा करने का आरोप लगाना शुरू कर दिया जोरान लोकसबा चुनाव प्रचारा भ्यान के दोरान भाजपा ने कर्ज माफी का बड़ा मुद्दा लेकर जनता के भी पहुंचे हैं जहां पूर्व मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान सहित तमाम बड़े नेता कॉंग्रेस सरकार पर किसानों की कर्ज माफी को लेकर व्यंग कसने लगे वहीं भाजपा द्वारा बार बार जै किसान रिण माफी योजना के जूटे आरोप से जलाए कॉंग्रेस नेताओं का एक दल किसानों की रिण माफी के दस्तावेजों को गाड़ी में लेकर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराद सिंग के बंगले पहुंचे यह किसान रिण माफी योजना के अंसर ना हमारे एक शिवरी मुख्यमंत्री ने शपत लेने की शुरस बात करने संबंदी आदेश जारी थे प्रफम चरण में लट्बर 21,00,00 का कर्द माफ हो गया जाए वह परफॉर्मिंग एसेडज का हो चालू खाते का हो चाए डेफल्टर खाते बाद चालू खाते और डिफॉल्टर खाते वाले किसानों का जिनका कर्द माफ हुआ है वो राशी बैंकों में चली गई वो बैंक के नाम इने देखे गए आएफसी कोड देखे गए तिसान का नाम देखे गए तिसान के परिबार का पूरा डिटेल्स देखे गए और शुरुआत जयद से किये हमने इनके गाउं से कि ये देख लिए आप दे रहे हैं आरोप पत्र में कि प्रदेश के एक प्रतिनीदी मंडल सुरेश पचौरी की अगुवाई में 21 लाग कर्द माफी वाले किसानों की प्रमानित सूची के साथ पूरु सियम शिवराज के घर पहुँचा मंडल में चंद्र प्रभाज शेकर, मंत्री पीसी शर्म, स्चोभा ओजा, नरेंदर सलूजा, राजीव सिंग, कैलाश मिश्रा आदी सभी उपस्तित रहें वीरो रिपोर्ट